Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस job and PhD update session में हम आपके लिए बहुत लाए हैं बहुत एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका जेआरएफ क्वालिफाइड नहीं है और जिनका जेआरएफ क्वालिफाइड भी है। तो जैसे कि मेरे स्क्रीन पे आप देख ही चुके होंगे, ये अपॉर्चुनिटी है फ्रॉम AIIMS Delhi PhD admission के लिए। सो, uh, जैसे कि हम लाइक टेंथ ट्वेल्थ में जब आते हैं, जब biology सेलेक्ट करते हैं, तो कईयों का लाइक एक एम होता है कि एम्स जाना है, वहां से एमबीबीएस करना है, लेकिन किसी कारणवश वो वहां नहीं जा पाते, वहां का एग्जामिनेशन क्वालिफाई नहीं कर पाते। तो उसके बाद उनके लिए एक और अलग से अपॉर्चुनिटी आती है पीएचडी करने के लिए कि आप एम्स भी पीएचडी कर सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, आप एम्स भी पीएचडी कर सकते हैं। और इसमें शॉर्ट समरी में बताना चाहूंगा कि इसमें एलिजिबिलिटी क्या है। तो एलिजिबिलिटी इसमें है मास्टर्स, मास्टर्स यानी आपका एमएससी हो गया या एमटेक हो गया, किसी भी लाइफ साइंस स्ट्रीम से, कोई भी लाइफ लाइफ साइंस स्ट्रीम चलेगी, biotechnology, microbiology, biochemistry, zoology, botany, कुछ भी चलेगा। अब इसमें दो कैटेगरी स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया जाएगा, जिनके पास फेलोशिप नहीं है और जिनके पास फेलोशिप है। तो इसमें मैं एक डिफरेंस बता दूं उनको कैसे सिलेक्शन होगा। एक हो जाएगा ओन फेलोशिप की कैटेगरी। ओन फेलोशिप का मतलब है जिनके पास खुद की फेलोशिप है, लाइक उन्होंने CSR, ICMR, डीबीटी ये सब क्वालिफाई किया है। नेक्स्ट है जिनके पास फेलोशिप नहीं है। जिनके पास फेलोशिप नहीं है, तो सबसे पहले बात करते हैं ओन फेलोशिप की। ओन फेलोशिप में बता दिया नन कि जिनका CSR क्वालिफाइड है, icmr क्वालिफाइड है, डीबीटी सब वगैरह वगैरह क्वालिफाइड है। नो, नॉन फेलोशिप में जो सारे एम्स के डिपार्टमेंट्स हैं, इनके पास बाहर से लाइक प्रोजेक्ट्स आते हैं, like different different funding institution है, डीबीटी, icmr, इनके थ्रू इन इंस्टीट्यूशन या उनके डिपार्टमेंट्स से कुछ फंड आते हैं, तो इसमें ये पीएचडी रिक्रूट करते हैं और इनकी फेलोशिप जो होती है प्रोजेक्ट्स मिलती है। सो, क्या आपने समझा कि ओन फेलोशिप में आपकी फेलोशिप तो जो जहां से आपने क्वालिफाइड किया आपकी फेलोशिप वहां से आएगी। जो नॉन फेलोशिप के स्टूडेंट्स हैं जो जिनका सिलेक्शन होगा उनकी जो फेलोशिप होगी वो जो फंडिंग एजेंसी होगी उस प्रोजेक्ट की, लाइक आपका सिलेक्शन एक प्रोजेक्ट के लिए किया जाएगा, उस प्रोजेक्ट के थ्रू आप पीएचडी करेंगे और आपकी जो फेलोशिप होगी इन फंडिंग इंस्टीट्यूशंस के थ्रू होगी। सो, ये समझ में आ गया कैसे कैसे फेलोशिप का डिस्ट्रीब्यूशन है। नेक्स्ट है कैसे क्या एग्जामिनेशन होगा, कैसे होगा। तो इसमें सीबीटी मोड होगा रिटन एग्जामिनेशन का। सीबीटी मोड होगा मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, रिटन एग्जामिनेशन होगा, जो दोनों को देना है। जी हाँ, जो सीबीटी मोड एग्जामिनेशन और फेलोशिप वाले स्टूडेंट्स को भी देना है और नॉन फेलोशिप वाले स्टूडेंट्स को भी देना। अब फेलोशिप वाले पूछेंगे फिर हमारा फायदा क्या है, तो फायदा यह है कि फेलोशिप वाले स्टूडेंट्स को प्लस टेन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। समझे, जिनके पास फेलोशिप है उनको टेन मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में। अब इस इस कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का आगे पूरा डिटेल भी किया बताऊंगा कैसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। सो, इसमें मैंने बेसिक डिफरेंस बताया कि इसमें जिनके पास जेआरएफ है वो भी इसके लिए एलिजिबल है, जिनके पास जेआरएफ नहीं है वो भी इनके लिए एलिजिबल है। बस डिफरेंस ये है कि जेआरएफ वालों को प्लस टेन मार्क्स मिलेंगे, बोनस मार्क्स मिलेंगे।
चलिए बढ़ते हैं डिटेल्स के बारे में। सो, सबसे पहले बात करते हैं कि कब से फॉर्म स्टार्ट होना। तो फॉर्म जो है आपका ट्वेल्थ ऑफ जैन से स्टार्ट हो चुका है। ट्वेल्थ ऑफ जैन से आपका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट है फिलिंग की, लास्ट डेट है twenty six January. So twelve to six twenty six आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट थर्टी वन जनवरी का आपको स्टेटस आएगा, लेकिन कि आपके फॉर्म में कुछ गलतियां हैं तो बताया जाएगा कि आप इन गलती को सुधार दीजिए। तो करेक्शन की लास्ट डेट होगी टू फरवरी, सेकेंड फरवरी तक आपको करेक्शन कर लेना है। मैंने क्या बताया, ट्वेल्व जनवरी होगी फॉर्म फिलिंग की स्टार्ट डेट, मतलब means form filling already start हो चुकी है, आप फिल कर सकते हैं। लास्ट डेट है ट्वेंटी सिक्स। स्टेटस जो आपको पता चलेगा इकतीस को, लाइक कि अगर आपके कुछ फॉर्म में कोई करेक्शन वगैरह करना है उसे बता दिया जाएगा। सो करेक्शन की लास्ट डेट होगी टू। नेक्स्ट आपका जो फाइनलाइजेशन ऑफ सेंटर और एडमिट कार्ड होगा, फाइव को आपका एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा। Then उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एग्जामिनेशन होगा नाइन फरवरी को होगा। जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो फाइव को मिल जाएगा। देन एग्जामिनेशन जो होगा आपको नाइन फरवरी को होगा। देन रिजल्ट स्टेज वन का रिजल्ट जो होगा वो नाइनटीन को आएगा। तो इसमें ध्यान रखिएगा रिटर्न के बाद इंटरव्यू भी है। रिटर्न जो आपका स्टेज वन है, देन इंटरव्यू आपका स्टेज टू है। देन डिपार्टमेंटल असिस्टेंट माइंस एक डिपार्टमेंट वाइज आपका इंटरव्यू होगा। देन आपके फाइनल रिजल्ट्स आएंगे इलेवन ऑफ मार्च को और थर्टी ऑफ मार्च से आप पीएचडी प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। सो, एक बार मैं समरी बता दूं सबसे पहले कि जो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट डेट है ट्वेल्व जनवरी है, ट्वेल्व जनवरी से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट डेट है twenty six February. Status of registration कोई करेक्शन अगर करना होगा आपको थर्टी वन फर्स्ट जनवरी तक बताया जाएगा। देन उसके बाद आप सेकेंड जनवरी तक अपना फॉर्म करेक्ट कर सकते हैं। फाइव जनवरी को एडमिट कार्ड आ जाएगा। देन नाइन जनवरी को आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। उसके बाद रिजल्ट जो है आपको नाइनटीन तक पता चल जाएगा। फाइनल सिलेक्शन जो है, फाइनल रिजल्ट जो है थर्टीन इलेवेंथ ऑफ मार्च को आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं डिटेल्स के बारे में। अब बात आती है एप्लीकेशन फीस। तो क्या इसकी एप्लीकेशन फीस है? तो जो भी कैंडिडेट्स जनरल ओबीसी कैटेगरी के हैं उनके लिए फीस होगी two thousand rupees plus transaction charge. Then S C S T EWS candidates उनके लिए होगी सिक्सटीन हंड्रेड फीस। तो क्या बताया, जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए फीस है two thousand, S C S T EWS candidates के लिए फीस है सिक्सटीन हंड्रेड। इसमें कोई भी वुमेन्स कैटेगरी का कोई एक्सेप्टेड नहीं है, सेम फीस है मेंस एंड वुमेन्स के लिए। बस जो पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स होंगे वो इस फीस से एक्सेप्टेड होंगे, उन्हें कोई भी फीस पे नहीं करनी पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन के बारे में, कैसे आपका एग्जामिनेशन होगा। तो जैसे मैंने एग्जामिनेशन बताया, एग्जामिनेशन आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। आपके पास 90 मिनट्स होंगे। पेपर दो स्टेजेस में होगा रिटर्न का, स्टेज वन और stage two. Date of examination nine February को होगा। जो एग्जामिनेशन का सेंटर होगा सिर्फ दिल्ली होगा, दिल्ली एनसीआर लाइक दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, सिर्फ इन्हीं रीजन्स में एग्जामिनेशन सेंटर होंगे। आपको यहीं पे जाना पड़ेगा एग्जामिनेशन देने के लिए, इसके बाहर कहीं भी एग्जामिनेशन सेंटर नहीं होंगे।
सिर्फ एक ही शिफ्ट होगा और इसी में दोनों स्टेज के एग्जामिनेशन होंगे। Timing of examination 10 to 11:30, language of paper English, objective type के क्वेश्चंस होंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस स्टेज 1 और स्टेज 2 मिला के 70 होंगे। तो स्टेज 1 में आपके पास 30 क्वेश्चन होंगे और स्टेज 2 में आपके पास 40 क्वेश्चंस होंगे। तो मैंने क्या बताया, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 90 मिनट्स का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसमें दो पेपर होगा, स्टेज 1 और स्टेज 2। पेपर 1 में आपके पास 30 क्वेश्चंस होंगे, पेपर 2 में आपके पास 40 क्वेश्चन होंगे, तो टोटल आपके पास होंगे 70 क्वेश्चंस। और जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स होगा, मतलब syllabus क्या होगा, तो स्टेज 1 में आपके पास एप्टीट्यूड रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे इंग्लिश टाइप के 30 मार्क्स के, और सब्जेक्ट रिलेटेड होंगे 40 मार्क्स से। तो एप्टीट्यूड, जो एप्टीट्यूड होगा उससे आपके 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और सब्जेक्ट रिलेटेड से आपके पास 40 क्वेश्चंस होंगे। हर क्वेश्चन पे आपको 1 मार्क्स मिलेगा। इनकरेक्ट माइनस मार्किंग भी है 1/3 की। कोई आंसर छोड़ते हैं तो उसको कोई आपके आंसर नहीं मिलेगा, लाइक पॉजिटिव 1 मार्क्स, नेगेटिव 1/3 मार्क्स, यानी अराउंड 0.33। कट ऑफ का क्या मेथड होगा, तो जो मैं बता दूं, स्टेज 1 जो पेपर 1 या पेपर 2 समझ लीजिए, स्टेज 1 स्टेज 2, इसमें जो 70 में से आपके पास आने चाहिए टोटल 35 मार्क्स, तभी आप स्टेज थर्ड यानी इंटरव्यू के लिए क्वालिफाइड होंगे। मीन्स अराउंड 50% आपको स्कोर करना पड़ेगा इन दोनों एग्जामिनेशन मिला के। मैंने क्या बताया, जो स्टेज 1 या स्टेज 2 यानी पेपर 1 या पेपर 2 जो आपके 30 प्लस 40 क्वेश्चन है, टोटल 70 क्वेश्चन यानी 70 मार्क्स, उसमें एटलीस्ट 50% यानी 35 मार्क्स आना चाहिए, तभी आपको स्टेज थर्ड के लिए एलिजिबल होंगे। और इसमें एक और बात का ध्यान रखिएगा कि जो जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स थे उनको इसमें उनको भी 35 मार्क्स यानी 50% मार्क्स लाना जरूरी है, प्लस 10 मार्क्स उनको बाद में इंटरव्यू के टाइम ऐड किए जाएंगे, यहाँ पे उन्हें कोई बोनस मार्क्स नहीं मिलेंगे। सो इसमें चाहे जेआरएफ हो चाहे नॉन जेआरएफ हो, आपको 35 मार्क्स लाना ही लाना होगा। स्टेज 1 और स्टेज 2 यानी पेपर 1 और पेपर 2 में क्वालिफाई करना पड़ेगा बाय 50% मार्क्स, देन उसके बाद आप इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट होंगे। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। अब इसमें नंबर ऑफ सीट्स बताई गई हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हैं, different different number of seats हैं। लाइक कि जो प्रोजेक्ट में है जिसमें नॉन जेआरएफ वाले भी एलिजिबल हैं उनके लिए कितनी सीट्स हैं, और ये सोनली जो जेआरएफ वालों के लिए है उनके लिए कितनी सीट्स हैं। एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो जेआरएफ वाले होंगे वो दोनों में एलिजिबल होंगे, और जिनके पास जेआरएफ नहीं हो वो सिर्फ इसी में एलिजिबल होंगे। क्या बताया मैंने, जो जेआरएफ वाले हैं वो इन दोनों में एलिजिबल होंगे, और जिनके पास जेआरएफ नहीं है वो सिर्फ इसमें एलिजिबल होंगे इन नंबर ऑफ सीट्स के लिए।
उसके बाद आप डिटेल जो प्रोजेक्ट का क्या नाम है उसमें उन्होंने डिटेल भी दिया गया है कौन कौन से प्रोजेक्ट है, क्या क्या उनकी इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट सब दिया गया है इस आगे के पेजेस पे, तो आप उसको देख लीजिएगा और उसके हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं हम किस प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। सो, मैं इसको यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ, आप इसको पढ़ लीजिएगा अपने रिसर्च या अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आप रिसर्च सेलेक्ट कर सकते हैं, रिसर्च प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं जनरल एलिजिबिलिटी की। वो जो टेबल थी उसमें उन्होंने हर डिपार्टमेंट वाइज एलिजिबिलिटी बताया, तो मैं यहाँ पे कुछ जनरल एलिजिबिलिटी बता दे रहा हूँ। तो जनरल एलिजिबिलिटी में जो नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मास्टर डिग्री टू ईयर का कोर्स जो होता है, एमएससी एमटेक दोनों एलिजिबल हैं इसके लिए। और अब बात है स्पेशल वेटेज की, तो जैसा कि पहले मैं बताया जो स्पेशल वेटेज होगा वो जो जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे लाइक CSIR, icmr, icmr, यहाँ से जो भी जेआरएफ कैंडिडेट्स होंगे उनको स्पेशल वेटेज मिलेगा। अब याद रखिएगा स्पेशल वेटेज उनको रिटन एग्जामिनेशन में नहीं मिलेगा, रिटन एग्जामिनेशन में उनको भी 50% से क्वालिफाई होना पड़ेगा। बाद में इंटरव्यू जब होगा तो उसमें वहां पे उनको स्टेप स्पेशल वेटेज मिलेगा टेन मार्क्स का, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो होप कि मैंने आपको काफी डिटेल्स बता दी इसमें, जितनी डिटेल्स आपकी जरूरत थी, बाकी डिटेल्स के आप पीडीएफ भी पढ़ सकते हैं। तो एक बार समरी में फिर से बता दे रहा हूँ, इसमें मास्टर्स या एमटेक स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं किसी भी लाइफ साइंस स्ट्रीम के लिए। इसमें JRF candidates, non JRF candidates दोनों एलिजिबल हैं, दोनों को रिटन एग्जामिनेशन देना है। रिटन एग्जामिनेशन में 50% से क्वालिफाई करना है, देन इनको इंटरव्यू में अपेयर होना है। बाकी जो प्रोजेक्ट की लिस्ट है वो उस टेबल मिल जाएगी, आप डिसाइड कर सकते हैं किस प्रोजेक्ट में आपको अप्लाई करना है। जो स्पेशल वेटेज की बात है तो इंटरव्यू मिलेगा जेआरएफ के स्टूडेंट्स को। अगर अभी इसके बाद भी कोई अगर आपको डाउट है तो इसमें हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसको जरूर सॉल्व करेंगे। Thank you and bye bye.